सबसे पहला सवाल और बहुत आम सवाल जो आम ज़िंदगी में हमेशा मिल जाता है, ये कि आप कैसे हैं? सबसे पहला सवाल यही होता है जब हम किन्हीं से मिलते हैं, हम कुछ पूछते हैं या सामने वाला हमसे कुछ पूछता है, क्या पूछता है भाई कि आप कैसे हैं? यानी कि हाउ आर यू. जब आपको किसी से पूछना हो हाउ आर यू, आप कैसे हैं, तो आप पूछेंगे हाउ आर यू. किसी ने आपसे पूछ लिया तो जवाब क्या देंगे भाई? मैं ठीक हूं, I am fine. मैं ठीक हूं, I am fine. How is your family, आपका परिवार कैसा है? हाउ इज योर फैमिली, आपका परिवार कैसा है? जवाब में एवरीवन इज गुड, सभी लोग अच्छे हैं। एवरीवन इज गुड, सभी लोग अच्छे हैं। बढ़ते हैं आगे। हाउ अबाउट योर वर्क, आपका काम कैसा चल रहा है? हाउ अबाउट योर वर्क, आपका काम कैसा चल रहा है? इट इज गोइंग वेल, सब ठीक चल रहा है। इट इज गोइंग वेल, सब ठीक चल रहा है। अगला सवाल, how do you know me, आप मुझे कैसे जानते हैं या तुम मुझे कैसे जानते हो? How do you know me. I have seen you in my college, मैंने तुम्हें अपने कॉलेज में देखा है या मैंने आपको अपने कॉलेज में देखा है या मैंने आपको अपने ऑफिस में देखा है, मैंने आपको अपने नेबरहुड में देखा है, मैंने आपको अपनी कॉलोनी में देखा है, मैं आपको अपने दोस्त के जरिए से जानता हूं। जवाब कुछ भी हो, बस कॉलेज जहां पे मैंने लिखा हुआ है वहां पे आपने उसको प्लेस कर देना है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। What does your father do, आपके पिता क्या करते हैं? What does your father do, आपके पिता क्या करते हैं? My father is a doctor, मेरे पिता एक डॉक्टर हैं या मेरे पिताजी एक चिकित्सक हैं, या आप सिंपली अगर ये कहें कि मेरे पिता एक डॉक्टर हैं तो भी चलेगा। अब मैंने यहाँ पे डॉक्टर का एग्जाम्पल लिया है, आप चाहें तो बोल सकते हैं जो भी आपके फादर जो भी काम करते हो आप बोल सकते हैं my father is a teacher, my father is is an engineer, my father is a serviceman, my father is a businessman. आपकी मर्जी है, जो भी आपके पिता का प्रोफेशन हो आप वहां पे मेंशन, डॉक्टर की जगह पे आप मेंशन उसको कर सकते हैं। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे। अगला सवाल है व्हाट आर यू डूइंग, तुम क्या कर रहे हो या आप क्या कर रहे हैं? व्हाट आर यू डूइंग. जवाब में I am doing my homework, आप जो भी कर रहे हो आप वहां पे बोल सकते हैं I am doing my homework. मैंने एग्जाम्पल लिया है, मैं अपना गृह कार्य कर रहा हूं, I am doing my homework. आप जो भी उस वक्त कर रहे हो आप बता सकते हैं। होमवर्क की जगह पे बस आपको उस जो भी आप कर रहे हो उसको वहां पे प्लेस कर देना है, ठीक है। चलिए बढ़े आगे। Where are you coming from, आप कहां से आ रहे हैं या तुम कहां से आ रहे हो? Where are you coming from.
I am coming from the office मैं ऑफ़िस से आ रहा हूँ। हो सकता है आप बाज़ार से आ रहे हो। I am coming from the market आप स्कूल से आ रहे हो। I am coming from the school I am coming from the office I am coming from the hospital I am coming from the fair यानी कि मेला। तो आप जहाँ कहीं से भी आ रहे हो, आप यहाँ पे मेंशन कर देंगे ऑफ़िस की जगह पे कि भाई फलाने जगह से मैं आ रहा हूँ, ठीक है? अच्छा डू you know मी क्या आप मुझे जानते हैं? डू you know मी क्या आप मुझे जानते हैं? जवाब दो हो सकते हैं, या तो आप जानते हैं या तो आप नहीं जानते हैं। तो नहीं जानते हैं तो सिंपली आप नो कहेंगे वहाँ पे। क्या कहेंगे? नो कहेंगे। ज़्यादा लंबा चौड़ा वहाँ पे बोलने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप जानते हो तो क्या करेंगे? I yes I know you हाँ मैं आपको जानता हूँ। Yes I know you clear है? बढ़ते हैं आगे। Are you ill क्या तुम बीमार हो? या क्या आप बीमार हैं? Are you ill इल का मतलब होता है बीमार। Are you ill क्या तुम बीमार हो? या क्या आप बीमार हैं? जवाब में या तो आप बीमार होंगे या तो आप नहीं होंगे। तो आपका जवाब क्या होगा? अगर मान लीजिए आपको थोड़ी ठंड लग गई है, थोड़ी सी बुखार है तो क्या बोलेंगे? Yes I am having a fever हाँ मुझे बुखार है या हाँ मुझे ठंड लग गई है। I am having cold I am having cough I am having fever आप इसको बोल सकते हैं और आप परफेक्टली ऑल राइट हैं तो क्या बोलेंगे? एकदम सही है तो क्या बोलेंगे? नो I am fine नहीं, मैं ठीक हूँ। क्या आप बीमार हैं? नहीं, मैं ठीक हूँ। No I am fine where are you going तुम कहाँ जा रहे हो? या आप कहाँ जा रहे हैं? तुम कहाँ जा रहे हो? या आप कहाँ जा रहे हैं? बहुत आम सा सवाल है, आए दिन सुबह से लेकर के शाम तक कोई ना कोई आपसे ये सवाल पूछ ही लेता है है ना? वेयर आर यू गोइंग कहाँ जा रहे हो? या आप कहाँ जा रहे हैं? आपका जवाब होना चाहिए I am going to the मैंने यहाँ पे मार्केट का एग्जांपल लिया है, आप जहाँ भी जा रहे हो, आप बोल सकते हैं I am going to the market I am going to my office I am going to school I am going to college I am going to the playground आपकी मर्ज़ी है, आप जहाँ पे भी जा रहे हो, आप वहाँ का नाम यहाँ पे प्लेस कर सकते हैं। क्लियर चलिए बढ़ते हैं आगे। वर वेयर वर यू तुम कहाँ थे? या आप कहाँ थे? वेयर वर यू तुम कहाँ थे या आप कहाँ थे? देखिए, अब इस सवाल का जवाब जो है वो मैं आपको बताती हूँ, पर उसके पहले सवाल का मतलब समझ लीजिए। ये सवाल आप कभी भी किसी को भी पूछ सकते हैं जिससे आपको पूछना हो कि कहाँ थे, तुम कहाँ थे या आप कहाँ थे। तो जवाब में आई वॉज़ इन दिल्ली मैं दिल्ली में था। हो सकता है आप अपने बेडरूम में हो तो आप कहेंगे I was in my bedroom I was in the ground I was in the dining hall I was in the garden आपकी मर्ज़ी है। I was in the terrace terrace मतलब छत रूफ है ना? तो आई वॉज़ इन दिल्ली मैंने यहाँ पे लिया है, मैं दिल्ली में था। लेकिन अगर आप आसपास भी कहीं हो तो उसका जवाब, उसको भी आप जवाब में बोल सकते हैं। क्लियर है?
अगला सवाल ले लेते हैं। हाउ ओल्ड आर यू आपकी उम्र क्या है या आप कितने साल के हैं? हाउ ओल्ड आर यू जवाब आपने अपनी उम्र बतानी है। I am 15 years old मैंने यहाँ पे 15 इयर्स लिया है एग्जाम्पल में। I am 15 years old आपकी उम्र जो भी है आप वहां पे बोल सकते हैं। मैं, मेरी उम्र 15 वर्ष है। I am 15 years old आप 25 के हैं तो क्या बोलेंगे? I am 25 years old मेरी उम्र 25 25 साल है या 25 वर्ष है, ठीक है? चलिए बढ़ते हैं आगे। When did you come तुम कब आए या आप कब आए? When did you come जवाब I came yesterday मैं कल आया, या I just came मैं अभी जस्ट अभी आया, है ना? I came yesterday मैं कल आया। I came day before yesterday मैं परसों आया। इस तरीके से आप इसका जवाब दे सकते हैं। व्हाट्स अप these days इन दिनों क्या चल रहा है? व्हाट्स अप these days ऐसी बातें कब होती हैं जब आप अपने किसी मित्र से बहुत दिन बाद मिल रहे हो, किसी दोस्त से, कि अरे बहुत दिन बाद मिल रहे हैं, तो क्या पूछते हैं कि और और बताओ क्या चल रहा है? व्हाट्स अप these days जवाब क्या? या तो जो चल रहा है आपने उसको बताना है, बता दीजिए, या तो जब अगर नॉर्मल चल रही है लाइफ तो क्या बोलेंगे? नथिंग स्पेशल एज यूजुअल, कुछ खास नहीं, एक हमेशा की तरह, मतलब कुछ खास नहीं, नथिंग स्पेशल एज यूजुअल, यानी कि हमेशा की तरह। वेयर डू यू लिव आप कहां रहते हैं? वेयर डू यू लिव आप कहां रहते हैं? ये सवाल पूछा जाता है जब आपका, आप जहां पे रहते हैं उसके बारे में कोई जानना चाहे तो वेयर डू यू लिव आपका जवाब जहां पे भी आप रहते हैं बता सकते हैं। I live in Shillong मैं शिलोंग में रहता हूं। अगर हो सकता है आप भरतपुर में रहते हो तो भाई I live in Bharatpur, I live in Paharganj, I live in जो भी जिस भी जगह पे रहते हैं आई लिव इन के बाद आप वहां पे लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल लिया है आई लिव इन शिलोंग, मैं शिलोंग में रहता हूं। वेयर आर यू फ्रॉम आप कहाँ के निवासी? अब समझिए दोनों सवालों में फर्क है। Where do you live, where are you from, ये दोनों सवाल आपको हो सकता है एक जैसे लगे, लेकिन ये दोनों अलग अलग सवाल हैं। सबसे पहला सवाल लेते हैं वेयर डू यू लिव, यानी कि आप कहाँ रहते हैं। तो जरूरी नहीं है कि आप जहां के निवासी हो आप वहीं रह रहे हो। जैसे अगर कोई इंसान महाराष्ट्र का है, हो सकता है वो बैंगलोर में रह रहा हो, हो सकता है, हो सकता है कोई इंसान बंगाल का हो, वो शिलोंग में रह रहा हो, हो सकता है ना। तो ये दोनों सवाल इस तरीके से अलग हैं। आप करंटली कहां रह रहे हैं, इसका जवाब आप तब देते हैं जब आपसे कोई पूछे वेयर डू यू लिव, यानी कि वो अभी के बारे में आपसे पूछ रहा है कि अभी आप कहां रहते हैं बेसिकली। और वेयर आर यू फ्रॉम जब आपसे कोई पूछे, यानी कि आप कहां के निवासी हैं, तो आप अपना मूल स्थान बताएंगे, ठीक है, कि आप कहां से बिलोंग करते हैं।
इसका answer I am from Gujarat मैं गुजरात से हूँ। इसका जवाब देखिए कैसे बदल जाता है। मैं शिलोंग में रहता हूँ। और इसका जवाब देखिए, मैं गुजरात से हूँ, पर ज़रूरी नहीं है आप अभी गुजरात में रह रहे हो। हो सकता है आप कहीं और रह रहे हो, लेकिन आप हैं कहाँ से? आप गुजरात से हैं। ठीक है? हो गया। चलिए बढ़ते हैं आगे। What do you want तुम क्या चाहते हो या आप क्या चाहते हैं? What do you want clear आप क्या जवाब देंगे? आपको जो भी चाहिए होगा आप यहाँ पे बोल देंगे आई वांट अ शर्ट मुझे शर्ट चाहिए। आई वांट अ शर्ट मान के चलिए आप दुकान में गए, वहाँ पे पूछा कि आ, मतलब आप क्या चाहते हैं, क्या देखना पसंद करेंगे, क्या चाहते हैं? What do you want they ask you what do you want तो आप क्या जवाब देते हैं? भाई जो भी खरीदने गए बोल देते हैं कि एक किलो चावल दे देना। आप मान के चलिए कपड़े की दुकान पे गए हैं तो फिर आई वांट अ शर्ट मुझे एक शर्ट चाहिए। क्लियर इस सवाल कैसे सवाल का जवाब देंगे? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला सवाल है व्हाट डू यू लाइक आप क्या पसंद करते हैं? तो यहाँ पे आपकी लाइक के बारे में यानी कि आपकी पसंद के बारे में सामने वाला आपसे पूछना चाह रहा है। व्हाट डू यू लाइक आप क्या पसंद करते हैं या तुम क्या पसंद करते हो? तो आपको अपनी पसंद बतानी है वहाँ पे। अब पसंद का मतलब क्या होता है? चलिए आंसर बताऊँगी तो पता चल जाएगा। I like to read books मुझे किताबें पढ़ना पसंद है। हो सकता है किसी को लिखना पसंद हो हो सकता है किसी को डांस करना पसंद हो। तो जब भी आपसे कोई पूछ रहा है बिना ये मेंशन किए कि वो किस बारे में आपकी पसंद पूछ रहा है, जनरली अगर आपसे पूछा जा रहा है कि आपको क्या पसंद है, मतलब है कि मोर और लेस वो आपसे आपकी हॉबी के बारे में पूछ रहा है, आपकी पसंद के बारे में पूछ रहा है। तो हो सकता है किसी को खाना बनाना पसंद हो, किसी को किताबें पढ़ना पसंद हो, किसी को डांस करना पसंद हो, किसी को गाना गाना पसंद हो। तो आपको यहाँ पे उस बात का मेंशन करना है कि मुझे भाई किताबें पढ़ना पसंद है, मुझे गाड़ी चलाना पसंद है। इस तरीके से आपको यहाँ पे मेंशन करना है। ठीक है, चलिए बढ़े आगे। व्हाट डू यू डू आप क्या करते हैं? बहुत आम सवाल है, आपको गाहे बगाहे कोई ना कोई पूछते मिल जाएगा कि व्हाट डू यू डू. आपका जवाब आप जो भी करते हैं बताएँगे। अगर आप छात्र हैं यानी कि स्टूडेंट हैं, I am a student, मैं एक छात्र हूं, आई एम अ स्टूडेंट. अगर आप काम करते हैं तो I work in a bank, मैं बैंक में काम करता हूं। हो सकता है आप इंजीनियर हो तो I am an engineer, I am a doctor, आपकी मर्जी, आप जो हैं आप वो बताएँगे। जैसे मैंने एग्जाम्पल लिया है I work in a bank, मैं बैंक में काम करता हूं। क्लियर है? चलिए बढ़े आगे। व्हाट इज द प्रॉब्लम समस्या क्या है? व्हाट इज द प्रॉब्लम समस्या क्या है? जब आपसे ये कोई सवाल पूछे तो आप इसको दो तरीके से जवाब दे सकते हैं। एक, अगर कोई समस्या नहीं है तो क्या बोलेंगे? देयर इज नो प्रॉब्लम, कोई समस्या नहीं है, देयर इज नो प्रॉब्लम. अगर हो सकता है कोई ऐसा इंसान आपसे पूछे जिसको आप पसंद नहीं करते तो क्या बोलेंगे? नन ऑफ योर बिजनेस, तुमसे मतलब क्या मतलब है, क्या समस्या नहीं समस्या है, वाई आर यू आस्किंग, तुमसे मतलब। तो आप क्या बोलना चाहें, क्या बोलेंगे? None of your business. Clear? चलिए बढ़ते हैं आगे। इज एवरीथिंग ओके, क्या सब ठीक है? इज एवरीथिंग ओके, क्या सब ठीक है? तो इसका जवाब क्या होगा?
दो, एक, अगर आपको बोलना है नहीं, सब ठीक नहीं है तो आप सिंपली बोल सकते हैं no it is not no it is not और अगर सब कुछ ठीक है यस एब्सोल्युटली फाइन हाँ बिल्कुल ठीक है। यस एब्सोल्युटली फाइन बिल्कुल ठीक है। Clear how was your day आपका दिन कैसा था या आपका दिन कैसा बीता? ये सवाल कब होता है? जब कोई मान लीजिए बाहर से कोई घर आया है, पूछना चाह रहे हैं कि भाई कैसा दिन बीता? How was your day आपका दिन कैसा बीता? जवाब इसके दो होंगे, या तो ठीक ठाक बीता होगा या तो अच्छा नहीं बीता होगा। इट वॉज़ फाइन कि हाँ अच्छा था। इट वॉज़ फाइन ठीक ठाक था या अच्छा था। नॉट सो गुड उतना अच्छा नहीं था। मतलब आप बहुत थक गए या वर्क प्रेशर बहुत ज़्यादा था। नो नॉट सो गुड मतलब नॉट सो गुड आप ऐसे जवाब दे रहे हैं, ठीक है? चलिए बढ़ते हैं आगे। Do you need any help क्या आपको किसी मदद की ज़रूरत है? Do you need any help तो ये सवाल आपको कहाँ मिलता है? जब भी आप किसी बैंक में जाएँगे, एयरपोर्ट पे जाएँगे, मेट्रो स्टेशन पे जाएँगे, मॉल में जाएँगे, तो आपको वहाँ पे जो एग्जीक्यूटिव्स होते हैं, जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, वो आपसे पूछते हैं do you need any help क्या आपको किसी मदद की ज़रूरत है? मतलब दे आर आस्किंग कि आपको क्या चाहिए, है ना? Do you need any help आपका जवाब अगर चाहिए होगा हेल्प तो भाई क्या बोलेंगे, और नहीं चाहिए होगा तो क्या बोलेंगे? नहीं चाहिए होगा तो आप सिंपली बोलेंगे नो थैंक्स, यानी कि जी नहीं धन्यवाद। मतलब उसके पूछने के लिए धन्यवाद, मगर आपको हेल्प नहीं चाहिए, नो थैंक्स। और अगर चाहिए हो तो क्या बोलेंगे? यस प्लीज़ हेल्प, हाँ कृपया मदद करें, यस प्लीज़ हेल्प। बढ़ते हैं आगे। How are you feeling now अब आप कैसा महसूस कर रहे हैं? How are you feeling now अब आप कैसा महसूस कर रहे हैं? जवाब I am feeling better मैं बेहतर महसूस कर रहा हूं। I am feeling better मैं बेहतर महसूस कर रहा हूं। दूसरा जवाब क्या होगा इसका? नॉट सो गुड उतना अच्छा नहीं लग रहा है। नॉट सो गुड उतना अच्छा महसूस नहीं कर रहा हूं। इस पूरे लाइन को आप सिर्फ सिंपली इंग्लिश के तीन वर्ड्स में बोल सकते हैं, नॉट सो गुड। समझ आ गया कि हाँ भाई उतना अच्छा नहीं लग रहा है। क्लियर है? Who is that fellow वह कौन है या वह आदमी कौन है? Who is that fellow जवाब क्या हो सकता है? He is my father वो मेरे पिता हैं या वो मेरे पिताजी हैं। He is my father. अगर मदर हुई तो शी इज माई मदर. क्यों? क्योंकि फीमेल के लिए शी यूज करते हैं। वो मेरी माँ है, she is my mother. Clear है? What would you like to have आप क्या लेना पसंद करेंगे? रेस्टोरेंट में जाते हैं, है ना, बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स में जाते हैं, किसी भी रेस्टोरेंट में आप चले जाइए, कैफे चले जाइए, तो क्या पूछता है वेटर आकर के, what would you like to have, यानी कि आप क्या लेना पसंद करेंगे। या फिर किसी के यहाँ गेस्ट भी जाते हैं आप तो पूछते हैं ना कि भाई क्या लेना पसंद करेंगे, what would you like to have. तो आपने इसका जवाब कैसे देना है? I would like to have tea, मुझे चाय, मुझे चाय चाहिए। I would like to have tea, coffee, biscuits, cake, pastry, samosa, whatever it is, आपको जो चाहिए हो। आई वुड लाइक टू के बाद I would like to have, इसके बाद आपको जो भी चाहिए आप वहां पे मेंशन कर सकते हैं। Clear?
What do you do in your free time आप अपने खाली समय में क्या करते हैं? What do you do in your free time आप अपने खाली समय में क्या करते हैं? समझिए, आप अपने खाली समय में क्या करते हैं? ये सवाल पूछने का भी मतलब ये है कि वो आपसे आपकी पसंद मोर और लेस पसंद जानना चाह रहा है कि अरे भाई खाली वक्त में मतलब ये बंदा करता क्या है? तो जवाब आई लाइक टू कुक मुझे खाना बनाना पसंद है। मतलब खाली समय में मैं खाना वगैरह बनाता हूँ, है ना? I like to cook are you married क्या तुम शादीशुदा हो या क्या आप शादीशुदा हैं? Are you married जवाब दो होंगे, या तो आप शादीशुदा होंगे या तो आप शादीशुदा नहीं होंगे। यस I am married आप बोल सकते हैं। नो I am not नहीं, मैं नहीं हूँ। यस I am married अगर आप शादीशुदा हैं। मैरिड का मतलब शादीशुदा होना। यस I am married मैं शादीशुदा हूँ। नो I am not नहीं, मैं शादीशुदा नहीं हूँ या नहीं, मैं नहीं हूँ। क्लियर है? What brings you here कैसे आना हुआ? जब भी आपसे ये बहुत बार हम लोग पूछते हैं ना लोगों से, अरे कैसे आना हुआ? What brings you here कैसे आना हुआ? जवाब I am here to meet you मैं आपसे मिलने के लिए यहाँ आया हूँ। I am here to meet you मैं आपसे मिलने के लिए यहाँ आया हूँ। हो सकता है आपको कोई काम हो। I am here for my work मैं यहाँ अपने काम से आया हूँ। सिंपल है। या तो आप उस इंसान से मिलने गए हैं, या तो वहाँ पे आप किसी काम से गए हैं। I am here for my work I am here with my wife I am here with my family I am here for shopping है ना? आप इसी तरीके से इसका जवाब देंगे। बढ़ते हैं आगे। When will you come कब आओगे? तुम कब आओगे या आप कब आएँगे? When will you come जवाब आप जब भी आएँगे, उसका आपको वक्त बता देना है। I will come by tomorrow मैं कल तक आ जाऊँगा। I will come by tomorrow मैं कल तक आ जाऊँगा। Who are you तुम कौन हो या आप कौन हैं? जब भी आपसे ये कोई सवाल पूछे तो आपका मतलब होता है क्या बताएँगे उसको? आप समझ समझ में आता है क्या बताएँगे उसको? Who are you तुम कौन हो? कोई आपसे पूछे तो आपने अपना नाम बताना है वहाँ पे और साथ में बताना है कि भाई आप वहाँ पे क्या कर रहे हैं, ठीक है? जैसे I am Rohan I am Rohan लेकिन जवाब यहाँ पे कंप्लीट नहीं हुआ। अगर आपसे कोई पूछ रहा है कि अरे कौन हो तुम? Who are you तो आप बोलेंगे I am Rohan and I am here for आपको अपना काम भी बताना है। आपने अपना इंट्रोडक्शन बताया, वहाँ पे कंप्लीट नहीं हुआ। आपको अपना काम भी बताना है कि आप वहाँ पे क्यों हैं। क्योंकि जब आपको कोई जानता है तो आपसे कोई पूछेगा नहीं कि who are you पूछेगा क्या? नहीं पूछेगा। लेकिन जहाँ पे आपको कोई नहीं जानता है, आप नए हैं, वहीं पे पूछा जाता है who are you clear है? When will you go तुम कब जाओगे? When will you go तुम कब जाओगे? जवाब I will go after two days मैं दो दिन बाद जाऊँगा। मैं अगले महीने जाऊँगा। I will go by next month I will go in I will go after two days मैं दो दिन बाद जाऊँगा। आप जब भी जाएँगे, इस टू डेज़ के जगह पे आप उसको मेंशन कर देंगे। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। How is your health आपकी तबीयत कैसी है? How is your health आपकी तबीयत कैसी है? जवाब I am good मैं अच्छा हूँ। I am good मैं अच्छा हूँ।
Do you want to go क्या आप जाना चाहते हैं? Do you want to go क्या आप जाना चाहते हैं? जवाब दो होंगे, या तो हाँ आप जाना चाहेंगे, या तो नहीं, आप नहीं जाना चाहेंगे। दोनों जवाब देख लेते हैं। Yes I want to go हाँ मैं जाना चाहता हूँ। Yes I want to go नहीं तो no I I I no I don't want to go नहीं, मैं नहीं जाना चाहता। यहाँ पे नहीं होगा। नहीं, मैं नहीं जाना चाहता। No I don't want to go हो जाएगा। क्लियर है? सुन लीजिए फिर से। No I don't want to go यहाँ पे डोंट वांट टू गो हो जाएगा। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। आर यू अपसेट क्या आप परेशान हैं? आर यू अपसेट क्या आप परेशान हैं? जवाब क्या होगा इसका? यस I am upset हाँ मैं परेशान हूँ। Yes I am upset clear है? और अगर आप नहीं होंगे तो क्या करेंगे? No I am not simple है ना? No I am not clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। How long it will take you to come आप कितनी देर में आएँगे? How long it will take you to come आप कितनी देर में आएँगे? जवाब I will be there in thirty minutes मैं तीस मिनट में वहाँ पहुंचूँगा। मैं आधे घंटे में वहाँ हूँगा। I will be there in thirty minutes I will be there in one hour I will be there in two hours जितने भी देर में आप पहुँचने वाले होंगे, आप बता देंगे। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला सवाल एनीथिंग एल्स जब आपसे कोई पूछे एनीथिंग एल्स मतलब पूछ रहा है उससे आगे क्या? मतलब और कुछ, उससे आगे क्या? जवाब क्या होगा? नथिंग एल्स यानी कि कुछ नहीं, और कुछ नहीं नथिंग एल्स और कुछ नहीं। अगला सवाल है वाई टू गो क्यों जाना है भाई? क्यों जाना है? वाई टू गो है ना? जवाब because I have a meeting to attend क्योंकि मेरी एक मीटिंग है। Because I have a meeting to attend क्योंकि मेरी एक मीटिंग है। हो सकता है आपका एग्ज़ाम हो because I have my exam because I have a meeting उसके जगह पे हो जाएगा because I have my exam clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला सवाल हुम टू मीट किससे मिलना है? कहाँ पूछा जाता है भाई? किसी नए ऑफ़िस में गए हैं, किसी से मिलने गए हैं, मैनेजर वगैरह से मिलने गए हैं तो क्या पूछा जाता है वहाँ पे आपसे कि आप यहाँ किससे मिलने आए हैं? तो इसको शॉर्ट में कैसे पूछते हैं? किससे मिलना है? हुम टू मीट किससे मिलना है? जवाब I am here to meet manager मैं यहाँ मैनेजर से मिलने आया हूँ। आप जिससे चाहें उससे वहाँ पे आप मैनेजर के जगह पे मेंशन कर सकते हैं। कि मैं यहाँ पे रवि से मिलने आया हूँ, मैं यहाँ पे सीमा से मिलने आया हूँ, मैं यहाँ पे मैनेजर से मिलने आया हूँ। I am here to meet manager clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। What are you playing आप क्या खेल रहे हैं? What are you playing आप क्या खेल रहे हैं? जवाब, जो भी खेल रहे हो उसका नाम लग, बोल दीजिएगा। I am playing ludo मैं लूडो खेल रहा हूँ। I am playing ludo आप लूडो खेलिए, कैरम खेलिए, क्रिकेट खेलिए, कबड्डी खेलिए वट आप मोबाइल गेम खेलिए, आप पबजी खेलिए। I am playing Ludo, मैं लूडो खेल रहा हूं। आपको बस इस जगह पे मेंशन कर देना है नाम गेम का, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। अब अगला सवाल, आर यू learning English? क्या आप अंग्रेजी सीख रहे हैं? Are you learning English? क्या आप अंग्रेजी सीख रहे हैं? जवाब बिल्कुल हाँ, यस आई एम learning, हाँ मैं सीख रहा हूं या हाँ मैं सीख रही हूं। बिल्कुल, अगर आप क्लासेस को फॉलो करते हैं अच्छे तरीके से तो आप बिल्कुल अंग्रेजी सीख रहे हैं और देखिए जल्द ही आप अंग्रेजी बोलने लगेंगे। लेकिन उसके लिए करना क्या होगा भाई, बड़ा इंटरेस्टिंग सा सवाल है। एक सवाल मेरी तरफ से है ना कि उसके लिए करना क्या होगा, तो उसके लिए जवाब भी मैं ही दे देती हूँ। करना ये होगा, रोज दो क्लासेस आती हैं, दोनों क्लासेस को आपको करना होगा अटेंड, और साथ में क्या करना होगा, क्लासेस को करना होगा लाइक और शेयर, उन सब तक पहुंचाना होगा। थोड़े अच्छे कर्म करने होंगे, है ना, दूसरों तक पहुंचानी होंगी क्लासेस, और करना होगा चैनल को सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं किया है तो, है ना। उसके बाद हो जाएगा क्या, आयु।